C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा नौ के लिए उर्दू की पाठ्यपुस्तक नवाए उर्दू भाग एक। आइए अब सुनते हैं नवाए उर्दू भाग एक का बारहवां सबक।
मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां ग़ालिब। सफ़ा नंबर 120। तारुफ़ शायर। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां ग़ालिब। सत्रह सौ सत्तानवे ईस्वी से अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी तक।
Mirza Ghalib आगरे में पैदा हुए। बाप और चचा की मौत की वजह से ग़ालिब बचपन ही में तन्हा हो गए और उनकी दादी ने उनकी परवरिश की। तेरह साल की उम्र में उनकी शादी हो गई। कुछ अरसे बाद ग़ालिब दिल्ली आ गए और उम्र भर यहीं रहे। ग़ालिब की ज़िंदगी के आखिरी दिन लंबी बीमारी की वजह से तकलीफ़ में गुजरे, लेकिन उनके मिजाज की शोखी और ज़हन की ताज़गी ताउम्र बरकरार रही।
ग़ालिब उर्दू के चंद सबसे बड़े शायरों में शुमार किए जाते हैं। वो इब्तिदा में असद तख़ल्लुस करते थे, बाद में ग़ालिब इख्तियार किया। उन्होंने उर्दू, फ़ारसी दोनों ज़बानों में शेर कहे हैं। उन्हें आम रास्ते से अलग नई राह बनाकर चलने का शौक़ था। यही वजह है कि उनका कलाम अपने अहद के शायरों बल्कि कमोबेश उर्दू के तमाम शायरों के कलाम से मुनफ़रिद है। ग़ालिब के कलाम को अमूमन मुश्किल समझा जाता है, फिर भी उनके अशार की एक बड़ी तादाद आज भी लोगों की ज़बान पर है। उनका बहुत सा कलाम सादा और बज़ाहिर आसान भी है। ग़ालिब के उर्दू अशार का मजमुआ दीवान ग़ालिब के नाम से शाये हुआ है। उनके उर्दू ख़ुतूत के दो मजमुए औद हिंदी और उर्दू मुअल्ला मारूफ़ हैं। उनके ख़ुतूत में उर्दू नस्र की अदबी शान, अपने ज़माने के हालात, अदबी मुबाहिस पर गुफ्तगू गरज़ बहुत कुछ मिलता है, जिसके बाइस ग़ालिब हमारे सबसे बड़े शायरों के साथ सबसे बड़े नस्र निगारों में भी शुमार होते हैं। सफ़ा नंबर 121। Ghazal शायर Mirza Ghalib.
दर्द मिन्नत कशे दवा ना हुआ। दर्द मिन्नत कशे दवा ना हुआ। मैं ना अच्छा हुआ, बुरा ना हुआ। जमा करते हो क्यों रकीबों को? जमा करते हो क्यों रकीबों को? एक तमाशा हुआ, गिला ना हुआ। कितने शीरी हैं तेरे लब के रकीब। कितने शीरी हैं तेरे लब के रकीब। गालियाँ खा के बेमजा ना हुआ। है खबर गरम उनके आने की। है खबर गरम उनके आने की। आज ही घर में बोरिया न हुआ। आज ही घर में बोरिया ना हुआ। क्या वो नमरूद की खुदाई थी? क्या वो नमरूद की खुदाई थी? बंदगी में मेरा भला ना हुआ। जान दी दी हुई उसी की थी। जान दी दी हुई उसी की थी। हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। कुछ तो पढ़िए कि लोग कहते हैं। कुछ तो पढ़िए कि लोग कहते हैं, आज गालिब Ghazal सरा ना हुआ। आज गालिब Ghazal सरा ना हुआ।
सफ़ा नंबर 122। मश्क। लफ्ज़ मानी। मिन्नत कश,
एहसान उठाने वाला,
रकीब,
हरीफ, आशिक का मुकाबिल और मुखालिफ।
गिला,
शिकायत,
मज़ा,
मज़ाह।
खबर गरम,
किसी खबर का बहुत मशहूर होना।
खंजर आज़मा,
खंजर चलाने वाला।
नमरूद,
मुल्क इराक में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने के एक बादशाह का नाम, जिसने खुदाई का दावा किया था।
बंदगी।
फर्मा बरदारी, इताअत।
Ghazal सरा होना,
Ghazal गाना यानी ghazal को महफिल में पेश करना।
गौर करने की बात।
इस ghazal में सादगी बयान और आम गुफ्तगू का अंदाज है और कहीं-कहीं खुद कलामी का अंदाज भी है। खुद कलामी से मुराद अपने आप से बात करना है। मसलन ghazal के मतले और शेर पाँच, छः और सात में खुद कलामी का अंदाज है।
Ghalib ghazal के मुमताज़ शायर हैं। कम से कम लफ्ज़ों में बात को कहना, सादगी के साथ-साथ मानी की गहराई उनकी शायरी की अहम खुसूसियात हैं।
हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। इस मिसरे में लफ्ज़ हक दो जगह आया है। इस लफ्ज़ के दोनों जगह अलग-अलग मानी हैं। एक हक होना यानी सच और दूसरा हक अदा होना यानी फ़र्ज़।
मतले को गौर से पढ़िए। दूसरे मिसरे में लफ्ज़ अच्छा यूँ तो बुरा की ज़िद है, लेकिन यहाँ ये लफ्ज़ सेहतयाब होने के मानी में आया है। इस एतबार से अच्छा, बुरा और हुआ ना हुआ अल्फाज एक दूसरे की ज़िद हैं। शेर की ये खूबी सनअत तज़ाद कहलाती है। सफ़ा नंबर 123। सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर एक,
मैं ना अच्छा हुआ बुरा ना हुआ से शायर की क्या मुराद है?
सवाल नंबर दो,
शायर ने रकीबों को जमा करने पर क्यों एतराज़ किया है?
सवाल नंबर तीन,
पांचवें शेर में नमरूद की खुदाई से क्या मुराद है?
सवाल नंबर चार।
जान दी दी हुई उसी की थी। इस मिसरे में उसी का इशारा किस तरफ है?
अमली काम।
ghazal के अशार बुलंद आवाज में पढ़िए और अपने दोस्त से पसंदीदा ghazal के दो अशार सुनिए।
ghazal को खुशखत लिखिए और ज़ुबानी याद कीजिए।
इस ghazal में क्या-क्या काफिये इस्तेमाल हुए हैं उन्हें लिखिए।
इसी के साथ नवाए उर्दू भाग एक का बारहवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसी के साथ नवाए उर्दू भाग एक का बारहवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक तेरह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.